Movie का स्टार्ट एक जंगल से होता है, जहां Wolf अपने बच्चों को शिकारियों से बचाते हुए भाग रही होती है। तभी एक Wolf का बच्चा शिकारियों की नजर में आते आते बचता है और सब शिकारी मायूस हुए वापस लौट जाते हैं। सीन्स एक छोटी बच्ची विक्टोरिया पे शिफ्ट होते हैं, जिसकी मॉम की अचानक डेथ के बाद उसे उस सदमे से निकलने के लिए उसके डैड Stéphane उसे लिए अपने विलेज के पुराने घर में शिफ्ट हो जाते हैं। विक्टोरिया अपनी मॉम की डेथ का सदमा बर्दाश्त नहीं कर पा रही होती। यही वजह है कि वो बिल्कुल बोलना ही छोड़ देती है और ये चीज उसके डैड को बहुत परेशान कर रही होती है। Stéphane उसे चेयर अप करने में लगा ही होता है कि विक्टोरिया के अंकल टेरी उनका घर देखने आ जाते हैं। विक्टोरिया अपनी मॉम की वजह से उनके बहुत क्लोज हो जाती है, इसीलिए उन्हें वहाँ देख बहुत खुश हो जाती है। विक्टोरिया के सोने पर Stéphane टेरी से भी विक्टोरिया के ऐसे चुप रहने पे बात करता है, जिस पर टेरी उसे विक्टोरिया को कुछ टाइम देने का कहते हुए वहाँ से चला जाता है। Stéphane विक्टोरिया को उसके साथ हाइकिंग पे चलने को कहता है, पर विक्टोरिया उसे कोई जवाब तक नहीं देती। Stéphane मायूस हुए वहाँ से निकलता है तो विक्टोरिया उसके पीछे पीछे आ जाती है, जो देख Stéphane के अंदर कुछ उम्मीद जागती है और वो दोनों हाइकिंग के लिए निकल जाते हैं। कुदरत के खूबसूरत नजारे करते हुए दोनों माउंटेन के टॉप पे पहुँचते हैं, जहाँ Stéphane विक्टोरिया को हंसाने में कामयाब हो जाता है और वो अपने फादर को एक इमोशन से भरा हुआ हग करती है। इसके बाद दोनों वापसी के लिए निकलते हैं, पर रास्ता भटकने की वजह से एक केबिन तक जा पहुंचते हैं, जहां का ओनर ब्रूनो इन्हें बहुत अच्छे से welcome करता है। विक्टोरिया को वहां एनिमल्स बहुत पसंद आते हैं, जो देखते हुए वो हट के अंदर उसी Wolf के बच्चे के पास पहुंचती है, जिसे हमने स्टार्टिंग सीन्स में देखा था। उस Wolf के बच्चे को देख विक्टोरिया बोल पड़ती है। ब्रूनो विक्टोरिया को उसका नाम Mystery बताता है। विक्टोरिया को Mystery बहुत प्यारा लगता है, जिस पर Stéphane से छुपा के ब्रूनो विक्टोरिया को उसे अपने साथ ले जाने देता है और कहता है कि ये फॉरेस्ट की तरफ से विक्टोरिया के लिए गिफ्ट है। फिर वो आदमी Stéphane और विक्टोरिया को उनकी कार तक छोड़ के आता है। विक्टोरिया अपने रूम में जाते ही Mystery को अपने बैग से निकाल के उसे प्यार करने लगती है, लेकिन Stéphane को Mystery के वहाँ होने का पता नहीं चलने देती, क्योंकि उसे डर था कि शायद Stéphane उसे पेट ना रखने दे। अगले दिन विक्टोरिया Mystery को कबर्ड में छुपा के स्कूल चली जाती है, जहां वो Stéphane के आगे भी बोल पड़ती है। उसे बोलता देख Stéphane बहुत ज्यादा खुश और एक्साइटेड हो जाता है। उसे लगता है कि शायद उसका विक्टोरिया को यहाँ लाने का फैसला बिल्कुल सही था। विक्टोरिया को स्कूल छोड़ के Stéphane जब अपनी कार के पास जाता है तो वहाँ एना नामी औरत से मिलता है। वो भी अपने बच्चे को स्कूल छोड़ने आई थी।
एना Stéphane से बहुत बेतकल्लुफ होने लगती है और दोनों के बीच दोस्ती भी हो जाती है। वहाँ Mystery कबर्ड से निकल के रूम में फिरते हुए इधर उधर चीजें तबाह करते हुए एंजॉय करने में लगा होता है। विक्टोरिया घर आके Mystery के साथ खेल रही होती है। तभी Stéphane के उसके कमरे में आने की आवाज सुन के Mystery बेड के नीचे छुप जाता है। लेकिन एक ही घर में होते हुए आखिर कब तक वो इस राज को Stéphane से छुपा सकते थे, इसीलिए Stéphane को Mystery के वहाँ होने का पता चल ही जाता है। विक्टोरिया के रिक्वेस्ट करने पर उसकी खुशी की खातिर Stéphane Mystery को साथ रखने के लिए मान जाता है, क्योंकि वो उसे सिर्फ एक डॉग समझ रहा था। मजीद ये कि जो खुशी उसने Mystery की वजह से विक्टोरिया की आंखों में देखी थी, उसकी खातिर तो Stéphane कुछ भी करने को तैयार था। तीनों एक हैप्पी फैमिली की तरह रहने लगते हैं। Mystery और विक्टोरिया दिन ब दिन क्लोज होते जा रहे थे। Stéphane Mystery के लिए घर बनाने लगता है। विक्टोरिया अपनी क्लास प्रेजेंटेशन भी Mystery पर करती है और उन दोनों के रिश्ते को लोगों के आगे रखती है। Mystery की वजह से विक्टोरिया सारे गम भुला के जिंदगी में आगे बढ़ने लगी थी। फिर एक दिन Stéphane और Mystery विक्टोरिया को स्कूल छोड़ने जाते हैं, जहां Stéphane को फिर से एना मिलती है। वो जानवरों की डॉक्टर होने की वजह से Stéphane को एडवाइस करती है कि वो Mystery को उसके क्लिनिक लाएं ताकि Mystery की वैक्सीनेशन हो सके और वो लोग ये जान सकें कि Mystery किसी खतरनाक काइंड से बिलोंग तो नहीं करता है। Stéphane एना का कार्ड लिए वहाँ से चला जाता है। रास्ते में वो कुछ विलेजर्स को प्रोटेस्ट करते देखता है जो जंगल में मौजूद Wolves के खात्मे के लिए गवर्नमेंट को मनाने की कोशिश कर रहे होते हैं, क्योंकि उनकी बकरियां Wolves का शिकार बन रही थीं, जिसकी वजह से उनका बहुत नुकसान हो रहा था। तब भी Stéphane के दिमाग में Mystery को लेके कोई शक नहीं आता है। टेरी के आने पर सब मिलके डिनर करते हैं और टेरी उन्हें बताता है कि वो क्रिसमस उनके साथ नहीं मना पाएगा। विक्टोरिया को Mystery के साथ ऐसे क्लोज देख के वो भी बहुत हैरान होता है। उन दोनों के बीच जो बॉन्ड बनता जा रहा था वो सबकी समझ से बाहर था, पर विक्टोरिया को ऐसे खुश देख उन्हें बहुत अच्छा लग रहा था। मार्केट में Stéphane एना से मिलता है जो उसके क्लिनिक ना आने की वजह पूछती है। Stéphane उसे कह देता है कि वो उसे अपने जानने वाले डॉक्टर के पास ले गया था और Mystery का चेकअप करवा लिया था, लेकिन एना अभी भी Stéphane को वार्न करने की कोशिश कर रही होती है, क्योंकि उसे कहीं ना कहीं ये शक हो गया था कि Mystery एक Wolf है और उसे लगता है कि Mystery का ऐसे विक्टोरिया के पास रहना खतरे से खाली नहीं है। Stéphane Mystery की विक्टोरिया के लिए अहमियत को नजर में रखते हुए एना की बातों को नजरअंदाज करते वहाँ से निकल जाता है। सीन्स विलेजर्स पे शिफ्ट होते हैं जो विलेज के पास Wolves के निशान देख परेशान हो जाते हैं। वो ठान लेते हैं कि अब इस मसले को जड़ से मिटा के ही रहेंगे। वहीं Mystery जैसे जैसे बड़ा हो रहा था वो Wolves की आवाजें निकालने लगता है, जो सुन के उसकी मदर विक्टोरिया के घर के पास पहुंच जाती है, पर अंदर नहीं जाती। अनजान लोग भी Stéphane के घर पे नजर रखने लगते हैं जो देख Stéphane डरने तो लगता है, उसे शक तो होने लगता है कि Mystery एक Wolf है, पर इस डर से कि उसके दूर जाने पर विक्टोरिया फिर टूट जाएगी, Stéphane इस चीज को राज रखने की कोशिश में लगा रहता है। वो विक्टोरिया और Mystery को दूर रखने की कोशिश करता है, जिसकी शुरुआत वो Mystery को विक्टोरिया से दूर सुलाने से करता है, पर कोई फायदा नहीं होता क्योंकि दोनों को एक दूसरे की बहुत आदत हो चुकी है। टेरी के आने पर ये सब हाइकिंग के लिए जाते हैं, जहां विक्टोरिया Mystery के साथ आगे निकल जाती है। Mystery एकदम गायब हो जाता है, पर विक्टोरिया को वहां उसकी मदर नजर आती है, जिसे देख वो डर जाती है। पीछे से Stéphane वहां Wolf को देख के विक्टोरिया के लिए परेशान हुए उसे आहिस्ता आहिस्ता पीछे होने को कहता है। विक्टोरिया ऐसा ही करते हुए Stéphane तक पहुंच जाती है। Wolf उन पे कोई अटैक नहीं करता। तभी वहाँ Mystery आता है जो अपनी मॉम को देखने लगता है, पर उसकी आंखों से उसकी मॉम समझ जाती है कि वो उनको नहीं बल्कि विक्टोरिया को अपनी फैमिली मानता है, इसीलिए वो वहाँ से चुपचाप वापस चली जाती है। इस हादसे के बाद अब Stéphane कोई रिस्क नहीं लेना चाहता था और विक्टोरिया की सेफ्टी के खातिर Mystery के टेस्ट करवाने एना के पास पहुंचता है, जहां सबका शक सही निकलता है और सबको पता चल जाता है कि Mystery एक Wolf ही है। एना उसे बताती है कि वैसे तो Mystery उनके लिए कोई खतरा नहीं है, क्योंकि वो एना को अपनी माँ समझता है और उसकी खातिर कुछ भी करने को तैयार हो जाएगा। असल मसला यहाँ के विलेजर्स हैं जो Wolves को अपना दुश्मन समझते हैं। वो Mystery का सच जानने के बाद किसी सूरत उसे जिंदा नहीं छोड़ेंगे। इसीलिए एना Stéphane को समझाती है कि उन्हें या तो Mystery को वापस उसकी फैमिली के पास छोड़ना होगा या किसी सेफ जगह पे ले जाना होगा। एना उन्हें एक रात Mystery के साथ गुजारने का टाइम देते हुए उसे यहाँ से भेजने के ऑर्डर्स दे देती है। घर जाने पर Stéphane एक बार फिर अपनी बेटी की खुशियों के आगे हार मानते हुए Mystery को कहीं ना भेजने का फैसला करता है और उसे गराज में छुपा देता है। सीन्स Mystery की मदर पे शिफ्ट होते हैं, जो गोट्स के ग्रुप पे अटैक करती नजर आती है। स्कूल जाते वक्त किसी को अपने घर की तरफ आते देख Stéphane और विक्टोरिया फौरन Mystery को छुपा देते हैं। वो वही विलेजर था जिसकी गोट्स पे Wolf ने अटैक किया था। गुस्से में वो Wolf को ढूंढते उनके घर तक पहुंचता है और उन्हें भी Wolf के आसपास होने का बताता है। Stéphane परेशान हुए उसे फौरन वहां से निकालने की कोशिश करता है ताकि उसे Mystery के वहां होने का ना पता चल जाए। जिसके बाद वो विक्टोरिया को लिए उसके स्कूल फंक्शन पे चला जाता है। वहाँ विक्टोरिया परफॉर्म कर रही होती है। यहाँ इन विलेजर्स को Stéphane पे शक होने की वजह से वो उसके घर की तलाशी लेने लगते हैं और उन्हें गराज में Mystery मिल जाता है, जिस पर वो फौरन पुलिस और एना को कॉल कर देते हैं। Stéphane के एना की बात ना सुनने पर एना के पास कोई रास्ता नहीं बचता और वो पुलिस के साथ Wolf को लेने उसके घर पहुंच जाती है।
दिल पे पत्थर रखते हुए विक्टोरिया Mystery को जाने तो देती है, पर ये गुड बाय उसके लिए बहुत ही मुश्किल होता है, जो उसे फिर तोड़ के रख देता है। ना विक्टोरिया सही से सो पाती है और ना ही खुश रहती है। वो वापस से बहुत उदास और खामोश रहने लगती है। Mystery का ऐसे उससे दूर जाना उसके लिए अपनी मदर को खोने से भी ज्यादा दर्दनाक बन जाता है। ये देखते हुए Stéphane उसे विलेजर्स की मीटिंग में ले जाता है, जहां वो Wolves के मसले पे बात कर रहे होते हैं कि शायद ऐसे विक्टोरिया सिचुएशन को समझ के आगे बढ़ने की कोशिश करे। वहाँ विलेजर्स कुछ समझने को तैयार नहीं थे और उनका कहना था कि अगर गवर्नमेंट इस मसले को जड़ से खत्म नहीं करेगी तो वो खुद एक एक Wolf को पकड़ के मार डालेंगे, क्योंकि Wolves की वजह से वो अपना मजीद नुकसान बर्दाश्त नहीं कर सकते हैं। एना उसकी थिंकिंग बदलने की कोशिश करती है पर कुछ नहीं कर पाती। आखिर में Stéphane और विक्टोरिया वापस घर जाने के लिए कार में बैठते हैं तो विक्टोरिया Stéphane से पूछती है कि अगर उसे Wolves पसंद नहीं थे तो उसने Mystery को क्यों रखा। Stéphane उसे बताता है कि उसे Mystery एक डॉग लगा था, अगर उसे शुरू में ही असलियत पता होती तो वो उसे कभी भी ना रखता। यहाँ विक्टोरिया कहती है वो शुरू से Mystery की असलियत जानती थी और वो ये भी जानती है कि Wolves इंसानों के लिए खतरा नहीं है। विक्टोरिया स्कूल में अपनी टीचर के पास बैठी होती है, तभी उसे Mystery के आसपास होने का एहसास होता है, इसीलिए वो अपने टीचर को झूठ बोलती बाहर चली जाती है, जहां Mystery खड़ा उसका इंतजार कर रहा था। विक्टोरिया उसे देख खुशी से पागल हो जाती है और लोगों की नजरों से बचने के लिए जंगल में ले जाती है। Mystery वहां विक्टोरिया की सुनने के बजाय तेजी से आगे बढ़ने लगता है और बहुत ऊंचाई पे चला जाता है, जहां बहुत ठंड होने की वजह से विक्टोरिया की तबीयत खराब होने लग जाती है। वहां एना Mystery के जेल से भागने की खबर लिए Stéphane के पास पहुंचती है, क्योंकि उसे यकीन था Mystery वहां से भाग के सीधा विक्टोरिया के पास ही गया होगा। उसी दौरान Stéphane को विक्टोरिया के टीचर की कॉल आ जाती है, जो उसे विक्टोरिया के स्कूल से गायब होने की खबर दे देता है। एना और Stéphane विक्टोरिया के लिए परेशान उसे ढूंढने निकल जाते हैं। सीन्स वापस Mystery और विक्टोरिया पे शिफ्ट होते हैं, जो Mystery की फैमिली तक तो पहुंच जाते हैं, पर वहां जाके विक्टोरिया ठंड से कांपने लगती है। Mystery विक्टोरिया की तबीयत खराब होते देख Stéphane को ढूंढ के उसे विक्टोरिया के पास ले जाता है, जो बेहोश पड़ी थी। वहां से ब्रूनो का केबिन करीब होने की वजह से Stéphane विक्टोरिया को उसके केबिन में ले जाता है ताकि उसे गर्माहट देके उसकी तबीयत सही कर सके। एना और टियरी भी वहीं पहुंच जाते हैं, जहां सब सोचने लगते हैं कि अब आगे उन्हें क्या करना चाहिए। वहां विलेजर्स खुद ही Wolves को ढूंढ उन्हें मारने निकल जाते हैं। विक्टोरिया Stéphane से कहती है कि अगर Mystery को कुछ भी हुआ तो वो खुद को कभी माफ नहीं कर सकेगी, क्योंकि अगर आज Mystery खतरे में है तो सिर्फ उसकी वजह से। तभी Mystery सामने से भागता हुआ वहां आ जाता है। विक्टोरिया उससे प्यार करने के लिए उसकी तरफ बढ़ ही रही होती है कि झाड़ियों में छुपा हुआ विलेजर विक्टोरिया को देखे बगैर Mystery को शूट करते जख्मी कर देता है।
विक्टोरिया Mystery को जख्मी देख रोने लगती है। ये एक बहुत ही इमोशनल सीन होता है। Stéphane अपनी बेटी के लिए परेशान विलेजर को मारने लगता है, जिस पर वो माफी मांगता और विक्टोरिया का Mystery के लिए प्यार देखता वहाँ से चला जाता है। अब इनके पास Mystery को हॉस्पिटल ले जाने का टाइम नहीं था। Stéphane जो कि एक सर्जन है, वही ब्रूनो के केबिन में Mystery का इलाज करते हुए उसके बुलेट निकाल देता है। टाइम के साथ Mystery पहले जैसा हो जाता है। एना विलेजर्स और गवर्नमेंट को मना के Wolves को मरवाने से बचा लेती है और उन्हें जंगल में रहने की इजाजत भी मिल जाती है। पर Mystery को अभी भी विलेज में रखने पे कोई नहीं मानता, इसीलिए विक्टोरिया अपना दिल बड़ा करते हुए Mystery को उसकी फैमिली के पास छोड़ने चली जाती है, जहां वो Mystery को समझाती है कि वो दोनों साथ तो नहीं रह सकते, पर वो Mystery को कभी नहीं भूलेगी। दोनों एक बहुत ही इमोशनल हग करते हैं। अपनी फैमिली आने के बाद भी Mystery विक्टोरिया को ही चुनता है, पर उसके कहने पर अपनी फैमिली के पास चला जाता है। लास्ट सीन्स में विक्टोरिया Mystery को उसकी फैमिली के साथ घुलते मिलते देख नजर आती है और इसी के साथ Movie का एंड हो जाता है। Thank you for watching.